तो हेलो गाइज हमारे चैनल जैम ट्वाइज में आपका वेलकम सो आप देख सकते हो के आज मैं आपको क्या दिखाने वाला हूँ एक बहुत ही प्यारी गाड़ी जिसका नाम है रॉल्स रॉइज सो जैसे के आप सभी जानते हैं बहुत ही लग्जरी कार में यह गिनी जाती है यह कार बहुत लोगों की यह ड्रीम कार है और ड्रीम कार है लेकिन हम असली वाली कार तो नहीं ले सकते लेकिन यह टॉय वाली कार हमने ले ली है बहुत ही प्यारी लुक के साथ पूरी मैटल की बॉरबंध पूरा इसका जो डरीजिनल गाड़ी होती है उसकी कॉपी है पूरी बिल्कुल वैसी लोकाप को दे रही है आप देख सकते हो और कलर भी बहुत ही प्यारा है आज हम इसका रिवीव करके आपको बताते हैं किसमें क्या-k्या फीचर्स और क्या-क्या इसमें सभी गाड़ी में क्या क्या है और इसका प्राइज क्या है ये भी हम बताएंगे क्या क्या फंक्षन है आप देख सकते हो जी पूरा ये टायर के उपर शाइन बना भूए है रॉल्स रॉइस का बहुत ही प्यारा लग रहा है टायर और पूरी शाहिन कर रही है जे गाड़ी इसका जो विंडो इसकी खुलती है ये पूरी smoothly खुलती है और दिखो अंदर से इंटीरियर भी बहुत बढ़िया है पूरा luxury बनाया हुआ है और जैसे रॉल्स राइस रीजिनल की विंडो पिछली खुलती है वैसे ये भी उल्टी कुलती है और पीछे अंदर देखो बहुत शानद इंटीरियर बनाया है और भी बहुत खास बातें इस कार के बारे में आपको बताऊंगा इसकी डिगी भी खुलती है डिगी में भी स्पेस आपको दखाता हूं यह देखिए पूरी ब्लैक डिगी दखाई गी है पीछे नंबर भी लिखा है और पीछे से भी सेम जो रॉल्स रॉइस की लुक होती है वही दखाई गी है और चोटा सा लोगो देखो इनने पीछे भी बनाया हुआ है नंबर के उपर आप देख सकते हो और एदर की साइड भी सेम ऐसे ही विंडोज खुलती है और देखिए सीट्स बहुत प्यारी लग रही है इंटीर पे बहुत ही अच्छा काम हुआ है और स्टेरिंग वाली साइड भी देखिए पूरी बहुत ही अच्छी इन गाडियों में होता है सभी में तकरीबन और इसका जो बोनट है वो भी खुलता हूँ उसके बारे में भी आपको बताता हूँ यह बोनट ऐसे खुलता है और जो आप लोगों देख रहे हो यह बोनट के अंदर भी हो जाता है ऐसे और आप चाहो तो इसको बाहर भी निक लोगों निकाल दिया और अब मैं आपको इसका लाइटिंग सिस्टम बताता हूं एक तो यह फुल बैक जैसे एक्षिन है इसको नीचे प्रेस करते हैं तो यह लाइट वहां होती है इसकी लोगों के बीच में भी इसकी लाइट है यह देख सकते हूं और पीछे भी लाइट इसकी जगती है यह देखो पीछे वाली जो लाइट है वो भी इसकी है और मीचे एक स्वेच है गाइज यह मैं आपको इसका फंक्शन बताता हूं स्वेच आप देख सकते हूं यह गाड़ी आफ हो गई है कुछ नहीं होगा यह से आप ऐसे पुल बैक एक्षिन ऐसे पॉल करोगे तो गाड़ी चलेगी तो यहां पर थोड़ी जगा स्मूथ नहीं इसलिए नहीं चल पा रही है प्रॉपर तो पुल बैक यह काम करेगा अगर आप स्वेच बंद कर दोगे ऐसे और अगर आप इसको सेंटर में रख दोगे तो यह देखिए यह पर्मानेंट आपकी जो लाइट्स है वो अन रहेंगी ऐसे लोगों की बीच में भी लाइट पर्मानेंट आउन आपकी लाइट्स होगी बच्चे बहुत पसंद करते हैं जब यह लाइट इसकी ऑन होती है पीछे भी पर्मानेंट यह रहेगी ऐसे ही और एक चीज़ आपको बहुत ही स्पैशल अंदर दिखाता हूं दुबारा से यह देखिए रूफ के उपर देखिए पूरा ध्यान रूफ पे लगाईए देखिए चट के सारे कलर चेंज हो रहे हैं चेंज हो रहे हैं आप ध्यान से देखिए यह रड हो गया और यालो हो गया यह ग्रीन हो गया ग्रीन के बाद यह ब्ल्यू हो गया और ब्ल्यू के बाद ये येलू हो गया और येलू के बाद ग्रीन ऐसे ये रूफ के ऊपर कलर चेंज हो रहे हैं बहुत प्यारी ये पिंक कलर देखो कितना प्यारा लग रहा है कि यह गाड़ी की सबसे खास चीज मुझे लगी जो लाइट्स में उन्हें रूपर रूप के ऊपर बहुत प्यारा काम किया है और इसको अगर हम यह सेंटर में बट रखना अगर आपने वह फंक्शन लेना यह वाला लाइट्स वाला सेंटर में रखना इसको अगर आप इसक तो यहां पर कर दोगे, आन कर दोगे, तो वही आपका जो अगर आप प्रेस करोगे, तब ही लाइट्स आन होगी इसकी, तो यह है इसके फीचर गाड़ी के, रॉल्स रॉइस के, और देखिए टायर भी कितने स्मूथ है, स्मूथली आप इसको कहीं बड़े ट्रैक पे बहुत ही प्यारी गाड़ी यह मैटल की आज आपको हमने दखाई, तो बात करते हैं अब इसके प्राइज की, तो प्राइज दोस्तो जब मैंने यह गाड़ी ली थी, तो मैंने यह शेक्स्टीन हंड़र में ली थी, शोला सो रॉपय में, और अगर अब आप यह गाड़ी लोगे, तो यह गाड़ी आपको मिलेगी 1000 से 1200 के बीच बीच मिल जाएगी, इसका प्राइज अब कम हो चुका है, आप आप आउनलाइन चेक कर सकते हो, और यह देखिए इसके टायर भी मूव होते हैं, तो बहुत ही प्यारी गाड़ी दोस्तो आज हमने आपको दखाई, अ Thank you so much.